दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत आपके अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं विद्या संबल योजना। विद्या संबल योजना दोस्तों राजस्थान माध्यमिक शिक्षा विभाग की तरफ से लागू की गई है और इसमें बेसिकली क्या है कि जो सरकारी स्कूल हैं और उन स्कूलों में अगर अध्यापकों की कमी है, यानी कि पोस्ट खाली है, रिक्त पद हैं, तो उन पर क्या करेंगे, बीएड और डीएलएड यानी कि बीएड और बीएसटीसी जो पास अभ्यर्थी हैं उनको लगाया जाएगा। पूरी योजना क्या है, आप लोगों ने बहुत सारे यूट्यूब पर वीडियो देखे होंगे, सोशल मीडिया पर वीडियो देखे होंगे, तो मैं आप लोगों को उनसे हट कर के कुछ इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में देने वाला हूं। इसके लिए पूरी आप लोगों को क्वालिफिकेशन बताएंगे और आपको फॉर्म कहां मिलेगा, कैसे आप इसके लिए फार्म भर सकते हैं, वो सारी चीज़ें भी बताने वाले हैं। और विद्या संबल योजना दोस्तों, अगर आप नेट क्वालिफाइड हैं या फिर कॉलेज लेक्चरर की भी योग्यता रखते हैं तो आप ज़रूरी नहीं है कि आप स्कूलों में ही आप ये इन पर लग, लगें, आप इस कॉलेजों में भी विद्या संबल योजना के तहत लग सकते हैं। ठीक है, राजस्थान के जितने भी सरकारी कॉलेज हैं जो उपखंड स्तर पर हों, जिला स्तर पर हों, उनमें भी विद्या संबल योजना के तहत असिस्टेंट प्रोफेसर वगैरह की जो सीटें हैं भरी जा रही हैं। तो ज़रूरी नहीं है कि स्कूलों में आप लोग लगे, अगर आपके पास योग्यता है तो आप कॉलेज लेक्चरर के रूप में भी लग सकते हैं। स्कूल और जो कॉलेज हैं उन दोनों के लिए ये विद्या संबल योजना राजस्थान में लागू की गई है पिछले सत्र से। अब इस वीडियो में आप लोगों को बताते हैं स्कूलों में जो विद्या संबल योजना है उसकी क्या योग्यता है और कितना वेतन मिलेगा, कैसे आप लोगों को फॉर्म भरना है। ये दोस्तों 18 जुलाई का आदेश है माध्यमिक शिक्षा निदेशक राजस्थान का, बीकानेर से, और इसमें बताया गया है कि दोस्तों यहाँ पर देखिए, विद्या संबल योजना के तहत निजी अभ्यर्थियों और सेवानिवृत्त शिक्षकों को गेस्ट फैकल्टी के रूप में लगाए जाने बाबत जो संशोधन आदेश इन्होंने जारी किया था, तो इसमें कौन-कौन लग सकता है। निजी का मतलब है जो फ्रेशर बीएड बीएसटीसी अभ्यर्थी हैं वो, इसके अलावा जो रिटायर हो चुके टीचर की जॉब से वो लोग। तो दो तरीके से इसमें अप्लाई किया जा सकता है, फ्रेशर भी अप्लाई कर सकते हैं, रिटायर भी। आप देखिए इसमें जो योग्यता है वो क्या होगी, तो लेक्चरर के लिए यानी कि ग्यारहवीं बारहवीं को पढ़ाने के लिए लेक्चरर चाहिए, तो उसके लिए देखिए जीव विज्ञान, तो जीव विज्ञान लेक्चरर के लिए योग्यता क्या होगी, प्राणी विज्ञान, वनस्पति विज्ञान, जैव जीव प्रौद्योगिकी में विश्वविद्यालय अनुदान आयोग द्वारा मान्यता प्राप्त संस्थान से स्नातकोत्तर या समतुल्य परीक्षा, साथ ही स्नातक स्तर पर संबंधित विषय का अध्ययन भी किया हो। यानी कि अगर लेक्चरर की भरते हैं तो आपको ग्रेजुएशन में और उसके साथ पीजी आप लोगों की होनी चाहिए, ये जीव विज्ञान के लिए है। और इसी तरीके से भौतिक विज्ञान, रसायन और गणित के लिए भी वही योग्यता है, यानी कि संबंधित विषय में स्नातक और उसके संबंधित विषय में ही स्नातकोत्तर हों आप लोग, ठीक है, और उसके साथ बीएड भी होने चाहिए। इसी तरीके से दोस्तों जो वरिष्ठ अध्यापक यानी कि सेकंड ग्रेड है उसमें बीएड चाहिए आप लोगों को और वैकल्पिक विषय के रूप में संबंधित विषय के साथ स्नातक या समतुल्य परीक्षा। यानी कि योग्यता क्या है दोस्तों, जो फर्स्ट ग्रेड की है कॉलेज सॉरी स्कूल लेक्चरर की और जो सेकंड ग्रेड की है, योग्यता तो वही सब में सेम रहेगी, ठीक है। इसी तरीके से वरिष्ठ अध्यापक यानी कि ग्रेड सेकंड ये जो आप लोगों का है विज्ञान के लिए, साइंस के लिए, और इसी तरीके से सामाजिक विज्ञान के लिए, और इसी तरीके से दोस्तों ये यहाँ पर आ जाता है आप लोगों का अध्यापक लेवल टू, ठीक है। तो जो सेकंड ग्रेड की जो पोस्टें हैं उनके लिए संबंधित विषय में आप लोग पास आउट हों और साथ में बीएड भी होनी चाहिए। अब बात आती है अध्यापक लेवल टू यानी कि जो आठवीं तक के स्कूल हैं, उच्च प्राथमिक विद्यालय, उनमें तो उनमें देखिए दोस्तों अध्यापक लेवल टू के लिए अंग्रेजी और गणित के टीचर्स इनको लगाने हैं और उनमें क्या है योग्यता, न्यूनतम आप लोगों के 50% अंकों सहित गणित, अंग्रेजी वैकल्पिक विषय के साथ स्नातक, यानी कि अध्यापक लेवल टू का विद्या संबल योजना में फॉर्म भरने के लिए जो अनिवार्य योग्यता वो ये है कि आपके ग्रेजुएशन में संबंधित विषय के साथ स्नातक होनी चाहिए, ठीक है। ठीक है दोस्तों, 50% अंक की बाध्यता यहाँ पर है। और यहाँ पर दोस्तों देखिए बीएड व न्यूनतम अंकों के साथ रीट लेवल सेकंड परीक्षा उत्तीर्ण जिसकी वैधता अवधि समाप्त नहीं की गई हो। लेकिन दोस्तों यहाँ पर तो अब रीट की तो तमाम जो मार्कशीट हैं पहले की 18 की, तो वो रद्द हो चुकी हैं क्योंकि तीन साल उनका पीरियड था तो वो ख़त्म हो चुकी हैं। तो यहाँ पर ये सस्पेंस यहाँ पर लेवल टू के लिए बना हुआ है। अब तो यही हो सकता है कि जब ये वाली जो परीक्षा है जो तेईस चौबीस तारीख को हो गई उसका रिजल्ट आ जाए और उसके बाद कोई स्कूल इस तरीके की भर्ती निकाले विद्या संबल की तो अप्लाई किया जा सकता है। लेकिन फ़िलहाल की बात हम करें तो यहाँ पर लेवल टू के लिए अप्लीकेबल शायद राजस्थान में कोई नहीं है क्योंकि इन्होंने रीट मांगा है, ठीक है। इसी तरीके से दोस्तों ये लेवल फर्स्ट के लिए, हाँ, जिन्होंने बीएसटीसी कर रखा है, डीएलएड कर रखा है, वो अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। उनके लिए भी क्या चाहिए, पचास प्रतिशत अंकों सहित बारहवीं और जो समकक्ष परीक्षा उत्तीर्ण और डीएलएड चाहिए, ठीक है। इसके अलावा जो दोस्तों पीटीआई भी चाहिए, तो पीटीआई में क्या है कि बारहवीं या समतुल्य परीक्षा और उसके साथ सीपीएड, डीपीएड या बीपीएड, ठीक है, सर्टिफिकेट, डिप्लोमा या बैचलर डिग्री, तीनों में से कोई एक है तो आप लोग पीटीआई के लिए फॉर्म भर सकते हैं। इसी तरीके से प्रयोगशाला सहायक चाहिए, तो इसमें बताया गया है प्रयोगशाला सहायक के लिए कि भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान, सूक्ष्म जीव विज्ञान, जैव प्रौद्योगिकी, जैव रसायन विज्ञान, गणित में कम से कम तीन विषयों सहित सीनियर सेकेंडरी या समतुल्य परीक्षा, यानी कि जो बारहवीं मैथ साइंस से जो पास आउट हैं वो इसके लिए एलिजिबल होंगे, ठीक है दोस्तों। <clears throat> अब बात आती है अगले यहाँ पर पॉइंट की, सेवानिवृत्त जो टीचर्स हैं उनके लिए तो इसमें कहा गया जो रिटायर्ड टीचर्स थे उनके लिए कि जो जिस पद पर पढ़ा रहा था, मान लीजिए कोई रिटायर्ड टीचर गणित पढ़ाता था तो वो गणित के लिए एप्लीकेबल कर सकता है इन स्कूलों में, उसके लिए रीट वगैरह की कोई ऐसी बाध्यता नहीं है। और सेवानिवृत्त जो टीचर्स हैं, सेवानिवृत्त यानी कि रिटायर जो टीचर्स हैं वो पैंसठ वर्ष की आयु आयु तक ही काम करने हेतु पात्र होंगे। मान लीजिए कोई साठ साल में हुआ, बासठ फिलहाल उसकी एज है, तो इतने पैंसठ से ज़्यादा का होगा तो वो इसमें फार्म नहीं भर पाएगा, मेनली बात ये है। <clears throat> इसी तरीके से दोस्तों यहाँ पर देखिए, अब विद्या संबल योजना में चयन का आधार आप लोगों का क्या होगा, <clears throat> किस तरीके से चयन होगा वो सुन लीजिए। यहाँ पर देखिए दो, कोई भी स्कूल जो फॉर्म निकालेगा उसके लिए क्या होगा, प्रिंसिपल की, प्रिंसिपल, ठीक है, प्रिंसिपल और उसके साथ दो जो टीचर्स हैं वो कमेटी होगी, तीन लोगों की, वरिष्ठतम शिक्षक होंगे, तीन लोगों की कमेटी होगी और वो तीन लोगों की कमेटी आप लोगों का चयन यहाँ पे करेगी। प्रिंसिपल के साथ दो और टीचर्स होंगे जो वरिष्ठ होंगे। इस तरीके से चयन का आधार इसमें रहेगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर जो विज्ञप्ति आएगी आप लोगों की वो क्या तो अखबार में भी आएगी, ठीक है, इसमें बताया गया है, विभागीय वेबसाइट, विद्यालय नोटिस बोर्ड और सार्वजनिक प्लेटफॉर्म पर भी बताया जाएगा कि हमारे स्कूल में इतने टीचर्स की और इन इन टीचर्स की आवश्यकता है। तो विज्ञप्ति यहाँ पर आप लोगों की अखबार में भी आ सकती है, इसके अलावा जो विद्यालय का नोटिस बोर्ड है उस पर भी आ सकती है। इसके अलावा दोस्तों सार्वजनिक प्लेटफॉर्म यानी कि सोशल मीडिया के माध्यम से या फिर इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंटिंग मीडिया के माध्यम से भी आप लोगों को बताया जाएगा। मैं बताऊंगा लास्ट में किस तरीके से आप लोगों को करना है। <clears throat> इसके अलावा इन्होंने बताया है किसी भी रिक्त पद रिक्तियों से अधिक आवेदन प्राप्त होने पर वरीयता सूची तैयार कर वरीयता अनुसार चयन किया जाएगा। यानी कि आप लोगों को पता है दोस्तों बेरोजगारी बहुत ज़्यादा है। मान लीजिए एक मैं यहाँ पर मैथ्स का टीचर चाहिए, ठीक है, तो मैथ्स के लिए मान लीजिए पचास लोगों ने अप्लाई किया, इन्हें तो एक ही पद चाहिए, तो पचास लोगों में चयन का आधार तो कुछ होगा ना, तो वो चयन का आधार क्या है वो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए दोस्तों, अब देखिए यहाँ पर चयन का आधार है, यानी कि इन्होंने कहा है कि वरीयता सूची यानी कि जो मेरिट लिस्ट है आपको लोगों का सिलेक्शन किस लिए किस तरीके से किया जाएगा। तो इन्होंने बताया कि वरीयता सूची का निर्माण पद की न्यूनतम वांछित योग्यताओं में से शैक्षणिक योग्यता व प्रशैक्षणिक योग्यता के अंक भार का पचहत्तर प्रतिशत और पच्चीस प्रतिशत लिया जाकर कुल प्राप्तांकों के आधार पर चयन यहाँ पे किया जाएगा। अब देखिए, यानी कि मान लीजिए आप सेकंड ग्रेड का टीचर चाहिए, ठीक है, सेकंड ग्रेड का मान लीजिए टीचर चाहिए, अब ये समझने की बात है, तो स्नातक जो आपकी है ना, ग्रेजुएशन दोस्तों आप लोगों की जो है उसमें जो आपकी परसेंटेज बनी थी, ठीक है, मान लीजिए पचास बनी आपकी, और उसका पचास का पचहत्तर प्रतिशत ये लोग निकालेंगे, ठीक है, तो जो भी योग्यता मांगी जा रही है, मान लीजिए किसी में बारहवीं पास प्लस बीएसटीसी मांगा जा रहा है तो बारहवीं की जो परसेंटेज है आप लोगों की ट्वेल्थ की, उसका पिचहत्तर प्रतिशत भार यहाँ पे लिया जाएगा। और जो 25 बच गया दोस्तों, क्योंकि प्रतिशत तो 100 के बेस पर निकालना है, जो 25 बच गया वो प्रशैक्षणिक का मतलब है बीएड, बीएसटीसी, या फिर अगर आपने पीटीआई के रूप में भर रहे हैं तो बीपीएड, सीपीएड, ठीक है, या डीपीएड। ये प्रशैक्षणिक का मतलब है बीएड, बीएसटीसी, और यहाँ पर आप लोगों का जो है पीटीआई का भर रहे हैं तो यहाँ पर आप लोगों का डीपीएड, सीपीएड ये, ठीक है। तो जो भी योग्यता मांगी गई है उसका पिचहत्तर प्रतिशत लिया जाएगा, पच्चीस आप लोगों के बीएड वगैरह के होंगे। और ये भी सबको पता है समान आएंगे तो जिनकी सबसे ज़्यादा आयु होगी उनको लिया जाएगा इस तरीके से, ठीक है दोस्तों। अब ये यहाँ पर है, और यहाँ पर देखिए एक और चीज़ मैं आप लोगों को बताने से रह गया, वो यहाँ पर देखिए चयनित करने के बाद आप लोगों को 10 दिन का समय दिया जाएगा। अगर 10 दिन के अंदर आप लोग यहाँ पर, सॉरी 7 दिन का समय दिया जाएगा आप लोगों को सिलेक्शन के बाद, अगर नहीं ज्वाइन करना तो अगले अभ्यर्थी को भी यहाँ पर मौका दिया जाएगा। ये कब तक आप लोगों को रखा जाएगा, यानी कि या तो पहले नियमित टीचर नहीं मिल जाए किसी भर्ती से, मान लीजिए किसी स्कूल में साइंस की सीट खाली थी, ठीक है, और वो वो सीट भर गई, वहाँ पर कोई नया टीचर आ गया सरकारी लग के, तो आप लोगों को हटा दिया जाएगा, अन्यथा एक सेशन के लिए, ठीक है, एक सत्र के लिए, जो सत्र हमारा होता है बाईस तेईस के लिए रखा जा सकता है आप लोगों को, ये बता रहे हैं, इतना समय आप लोगों को रखा जाएगा। अब दोस्तों इसमें देखिए पैसा कितना मिलेगा, अगर आप लोग ग्रेड थर्ड हैं, एक से आठ तक के हैं, तो तीन सौ रुपया प्रति घंटा इक्कीस हज़ार मिलेंगे। सेकंड ग्रेड आप लगते हैं तो पच्चीस हज़ार रुपये मिलेंगे, साढ़े तीन सौ रुपये प्रति घंटा। ग्रेड फर्स्ट लगते हैं लेक्चरर तो तीस हज़ार रुपये। इसके अलावा शारीरिक शिक्षा अध्यापक अगर पीटीआई लगते हैं तो तीन सौ रुपया, इक्कीस हज़ार रुपये। और अगर प्रयोगशाला सहायक लगते हैं तो तीन सौ रुपया प्रति घंटा, यानी कि इक्कीस हज़ार रुपये। तो कम से कम इक्कीस हज़ार रुपये आप लोगों की तनख्वाह आप लोगों की पर मंथ की रहने वाली है, ठीक है दोस्तों। और बाकी यहाँ इन्होंने जो ये पॉइंट हैं इनमें यही बताया है कि अगर आपका कार्य संतोषजनक नहीं रहा तो आपको हटाया जा सकता है। अब ये तो हो गई दोस्तों योग्यता की बात, इन नियमों की बात, किस तरीके से आपका सिलेक्शन किया जाएगा वो बात। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर देखिए, और कल का ही ये न्यूज़ है छब्बीस तारीख का, सॉरी, और लेवल टू गेस्ट फैकल्टी में रिक्त की पात्रता जरूरी, प्रदेश में 12 लाख बीएड धारी आयोग, ये जो गेस्ट फैकल्टी के लिए ये दो दोस्तों हमने जो योग्यता बताई है वही यहाँ पर है। और इस तरीके से इन्होंने बताया है कि देखिए पाली में कितने पद रिक्त हैं, ठीक है, वो भी आंकड़ा आप लोग देख सकते हो। प्राथमिक शिक्षा का यहाँ पर प्राइमरी का डेटा इन्होंने बताया है, उसमें एक हज़ार बयासी, माध्यमिक में चौ चौदह सौ चौंतीस पद हैं, ठीक है, और तृतीय श्रेणी शिक्षक के 604 और सेकंड ग्रेड के 525, प्रथम श्रेणी अध्यापक के दो और शारीरिक प्रशिक्षक अनुदेशक यानी कि पीटीआई के 16 और प्रयोगशाला सहायक के 30 रिक्त पद के लिए आवेदन लगेंगे। यानी कि पाली जिले से 2516 जो अभ्यर्थी हैं उनका चयन विद्या संबल योजना के तहत यहाँ पे किया जाएगा। ये बड़ी बात है। इसी तरीके से तमाम जो ज़िले हैं उनमें ये वैकेंसी है निकाली जाएगी और एक दो ज़िलों ने इस स्कूलों ने इसके लिए आवेदन भी शुरू कर दिए हैं, वो भी बता रहे हैं। ठीक है दोस्तों, अब ये तो हो गई। ये दोस्तों जयपुर ने कुछ दिन पहले विज्ञप्ति निकाली थी, 25/7/2022 तक इसके आवेदन आमंत्रित किए गए थे। ठीक है, इसी तरीके से यहाँ पर देखिए आज के दैनिक भास्कर में भी जानकारी आई है, विद्या संबल योजना लेवल टू में गेस्ट फैकल्टी के लिए पात्रता रीट छः से आठ तक अंग्रेजी गणित के शिक्षकों की कमी खलेगी। तो मैंने बताया ना पहले ही कि रीट की जो पात्रता है वो आपके पास होनी चाहिए छः से आठ तक के लिए। अगर लेवल टू का अध्यापक बनना चाहते हैं विद्या संबल योजना के तहत, उसमें रीट चाहिए और ये तभी संभव है या तो इस रीट का जल्द परिणाम आए और उसके बाद स्कूलें ये फॉर्म निकालें, तभी आप एलिजिबल होंगे, अन्यथा नहीं होंगे। ठीक है, लेकिन आप लोग क्या कर सकते हैं कि ग्रेड सेकंड का भर सकते हैं या फिर किसी स्कूल में लेक्चरर की आवश्यकता है तो वो अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा लेवल फर्स्ट का भर सकते हैं, पीटीआई का भर सकते हैं और प्रयोगशाला सहायक का भी भर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर ये है। और दूसरा यहाँ पर दोस्तों एक स्कूल ने यहाँ पर एक यहाँ पर वैकेंसी निकाली भी है, ये लेटेस्ट अपडेट दे रहा हूँ मैं आप लोगों को। ये देखिए सत्ताईस सात दो हज़ार बाईस और इसका नाम है कार्यालय देवनारायण बालिका राजकीय बालिका आवासीय विद्यालय मच्छीपुरा गंगापुर सिटी जिला सवाई माधोपुर। ये विद्या संबल योजना के तहत इनकी भर्ती निकाली गई है। देखिए यहाँ पर विद्या संबल योजना, तो इन्होंने क्या किया है, एक फार्म एक पद निकाला है, किसके लिए, रसायन विज्ञान के लिए, यानी कि केमिस्ट्री का लेक्चरर चाहिए इनको। ठीक है, व्याख्याता एमएससी केमिस्ट्री प्लस बीएड होने चाहिए, एक पोस्ट है। ठीक है, और 4 अगस्त तक आप लोग इसके जो फार्म है वो यहाँ पर भर सकते हैं। ठीक है, ये एक पोस्ट है और इस स्कूल का नाम आप लोग देख लीजिए, देवनारायण राजकीय बालिका आवासीय विद्यालय मच्छीपुरा गंगापुर सिटी जिला सवाई माधोपुर। इसमें पूरे राजस्थान से आप लोग या तो खुद जा कर के जमा करा सकते हो या फिर डाक से भेज सकते हो। ठीक है, योग्यता एमएससी केमिस्ट्री प्लस बीएड होनी चाहिए। तो ये हो गई बात दो स्कूलों के, हमने आपको फॉर्म भी बता दिया। अब तीसरी जो अहम बात है वो सुनिए। देखिए दोस्तों, आपके आसपास जितने भी स्कूल हैं, जितने भी स्कूल हैं उनमें आप लोग क्या करें, उनमें जाइए या फिर किसी भी जो आपके सोर्सेज हैं उनसे पता करिए, या फिर अगर आपके आसपास के स्कूल अपग्रेड हुई है, यानी कि आठवीं थी तो दसवीं कर दिया, दसवीं थी तो बारहवीं कर दिया, तो इस तरीके से अगर हुआ है तो निश्चित तौर के आपके आसपास वाले स्कूलों में टीचर्स की कमी होगी। तो आप लोग आपके आसपास जो स्कूल है उसके संस्था प्रधान से या उनके जो मैनेजमेंट हैं उनसे पता कर सकते हैं कि विद्या संबल योजना के तहत यहाँ पे कोई सीट खाली है या नहीं है। पहली बात तो अपने आसपास के स्कूलों से टच में रहें कि वहाँ पर कितनी सीटें खाली हैं। दूसरी बात दोस्तों, ये देखिए, इसी तरीके से न्यूज़पेपर्स में तमाम स्कूल अपनी विज्ञप्तियाँ जारी करेंगे। अपने अपने ज़िले का जो अखबार है उसको, राजस्थान पत्रिका, दैनिक भास्कर जो भी आप पढ़ते हैं उसको बड़ी शालीनता से पढ़ें, उन्हीं में ये वैकेंसी आप लोगों को मिलेगी। इसके अलावा आप लोग अपने जिला स्तर पर जो डीओ वगैरह हैं या ब्लॉक स्तर पर जो प्रारंभिक शिक्षा अधिकारी है, उन वहाँ कार्यालय से भी पता कर सकते हैं। काफ़ी सारे तरीके हैं पता करने के, और इस तरीके से जो भी अगर वैकेंसी आएगी अखबार के माध्यम से या अन्य माध्यम से, हमें पता चलेगा, हम आप तक ज़रूर जानकारी देंगे। ऐसा नहीं है कि आज वीडियो बना दिया और उसके बाद आपको जानकारी देंगे ही नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। हम मैंने आप लोगों को एक स्कूल का बताया कि डेट हालांकि निकल चुकी है, वो मेरी गलती थी कि वीडियो बहुत लेट बना रहा हूँ। तो इस तरीके से आप लोग अपने स्कूल है जो आप, आपके आसपास, वहाँ के टच में रहें, वहाँ से पता करें कि विद्या संबल योजना में आप लोग कब भर्ती कर रहे हो, इसके फॉर्म कब आएंगे। ये सबसे बेहतर तरीका है और इससे आप लोगों को सफलता भी मिल सकती है। अच्छी योजना है, अच्छा प्रयास है सरकार का, इनिशिएटिव बहुत अच्छा है, क्योंकि टीचर्स जो बच्चों की पढ़ाई इससे बाधित नहीं होगी, क्योंकि नए टीचर्स मिलना अब दोस्तों असंभव है। अगर आप लोग एक से आठ तक की बात करें, मान लीजिए साढ़े पंद्रह हज़ार लेवल फर्स्ट के तो मिल ही गए, ठीक है, लेकिन लेवल टू, सेकंड ग्रेड और फर्स्ट ग्रेड, ये भर्तियां तो फ़िलहाल अभी चल रही हैं, इनके एक ही रीट ही तो पात्रता हुई है, तो ये भर्तियां पूरी होंगी कब तक ये लोग स्कूलों में जाएंगे, तब तक तो बच्चों की पढ़ाई बाधित होगी। इससे बेहतर योजना और क्या हो सकती थी। इसलिए अच्छी योजना है, एक पॉजिटिव वे में आप लोगों को सोचना चाहिए। और इस भर्ती से रिलेटेड, विद्या संबल योजना से रिलेटेड आपका कोई भी सवाल हो, कोई भी क्वेरी हो, किसी भी तरीके की क्वेरी हो, आप लोग ज़रूर यहाँ पर मैसेज करें कमेंट बॉक्स में जाकर के। इसके अलावा दोस्तों टेलीग्राम पर ज़रूर फॉलो कर लें, वहाँ पर भी आप लोगों को ये जो अपडेट है यहाँ पर मिलता रहेगा। टेलीग्राम को ज़रूर फॉलो करें, हमारे Facebook page RNS education news को भी आप लोग फॉलो कर सकते हैं। और इस योजना में आपको क्या कुछ समझ में नहीं आया, आपका कोई भी एनी वन क्वेश्चन जो आप रखते हैं आपके मन में, वो कमेंट ज़रूर करिएगा। धन्यवाद दोस्तों। फॉर्म शुरू हो चुके हैं, अपने आसपास के जितने भी स्कूल हैं उनमें टच में रहिए। हमारे पास जो इन्फॉर्मेशन आएगी, विज्ञप्ति आएंगी, वो आप तक ज़रूर पहुंचाई जाएंगी। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखें, बस यही निवेदन है आप लोगों से। धन्यवाद आप सभी का। जय हिंद, जय भारत।